नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। उत्तर प्रदेश में जो घमासान मचा उसके बाद ऐसा कहा जा रहा है कि Keshav Prasad Maurya, ब्रजेश पाठक को उनके पद से हटा दिया जाएगा, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ने कल राज्यपाल आनंदीबेन से मुलाकात की और इस मुलाकात के मायने ये निकाले जा रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ का जो मंत्रिमंडल है उसमें जल्द ही विस्तार हो सकता है। और यूपी में जो उपचुनाव होने हैं उनके बाद उनके क्या कुछ रिजल्ट रहते हैं उसके ऊपर भी बहुत सारी चीजें डिपेंड होती हैं, उसके ऊपर भी बहुत सारी चीजें मायने रखती हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश की सत्ता से कहीं नहीं जाने वाले हैं। इस बात पर मोहर लग चुकी है, क्योंकि भूपेंद्र चौधरी की मुलाकात पहले jp nadda से हुई, फिर प्रधानमंत्री मोदी से हुई, उसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से भी उनकी मुलाकात हुई और उन्हें संदेश दे दिया गया है साफ तौर पर कि सरकार का कामकाज जो है वो योगी आदित्यनाथ संभालते रहेंगे और जिस तरीके से संभाल रहे हैं उन्हें संभालने दिया जाए। तो जो कुछ हुआ, हार की जिम्मेदारी भूपेंद्र चौधरी ने ले ली है। अब जाहिर सी बात है कि संगठन पर गाज गिरना तय है। तो उपचुनाव के बाद हो सकता है भूपेंद्र चौधरी अपने पद से इस्तीफा दें और एक ऐसे अध्यक्ष को पद पर नियुक्त किया जाए जो सरकार और संगठन के बीच समन्वय स्थापित कर सके। लेकिन जो कुछ खींचतान हुई, जिस तरीके से बीजेपी की किरकिरी हुई पूरे देश में, उसका जिम्मेदार आखिर कौन है? क्या उसका जिम्मेदार Keshav Prasad Maurya, ब्रजेश पाठक हैं, या फिर वो पूरी लॉबी है जो दिल्ली के इशारे पर काम करती है? मतलब सीधे तौर पर कहूं तो क्या गृह मंत्री अमित शाह के इशारे पर जो कहा जाता है, जो लॉबी उत्तर प्रदेश में काम करती है, उसमें Keshav Prasad Maurya हो, ब्रजेश पाठक हो, ओपी राजभर हो, संजय निषाद हो, रमेश मिश्रा हो, या फिर अनुप्रिया पटेल जो अपना दल की नेता हैं, तो क्या अब इन पर गाज गिरेगी? कहा तो यह भी जाने लगा है कि योगी आदित्यनाथ को अब Keshav Prasad Maurya को खुद ही बर्खास्त कर देना चाहिए। क्या ऐसा हो सकता है? इस तरीके की मांगे उत्तर प्रदेश से उठने लगी हैं। केपी मलिक जो दैनिक भास्कर के एडिटर हैं, उन्होंने कल एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि बिग ब्रेकिंग, बाबा के समर्थकों में चर्चा है कि बाबा को किसी भी दबाव में नहीं आना चाहिए। बाबा के विश्वस्त सलाहकारों का भी मानना है कि अगर बाबा को अपने आप को बड़ा नेता बनाना है तो बाबा के खिलाफ दिल्ली के इशारे पर मोर्चा खोल रहे डिप्टी सीएम को तत्काल बर्खास्त कर देना चाहिए। इससे दिल्ली में बैठे आकाओं की भी आंखें खुल जाएंगी। आर पार की जो कल होनी है वो आज ही हो जाए। बाबा को अब अपना रौद्र रूप दिखा देना चाहिए। बाबा को हटाया गया तो बाबा शहीद कहलाएंगे और यूपी में भाजपा का सूरज अस्त हो जाएगा। बाबा को बैकफुट पर जाने का बहुत नुकसान होगा। बाबा ने आज शाम को गवर्नर से वक्त लिया है, देखते हैं आगे क्या होता है। हालांकि गवर्नर से प्रधान योगी आदित्यनाथ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुलाकात कर चुके हैं। तो जिस तरीके से तल्ख बयानबाजी Keshav Prasad Maurya ने की और ब्रजेश पाठक ने की, ओपी राजभर ने की, संजय निषाद ने की, उसके बाद से अब इनके सुर ढलने लगे हैं। संजय निषाद भी अपनी उसी भाषा पर आ गए हैं जिस भाषा में वो पहले बात किया करते थे, मतलब उनके तेवर नरम पड़ गए हैं। और Keshav Prasad Maurya ने भी एक ट्वीट किया था कि संगठन सरकार से बड़ा है, कार्यकर्ताओं का जो दर्द है वही मेरा भी दर्द है। हालांकि ये ट्वीट Keshav Prasad Maurya ने डिलीट कर दिया और कहा जा रहा है कि ये ट्वीट दिल्ली के कहने पर डिलीट किया गया। उसके बाद उन्होंने दूसरा ट्वीट किया, उसकी जगह लिखा, सपा बहादुर श्री अखिलेश यादव जी भाजपा की देश और प्रदेश दोनों जगह मजबूत संगठन और सरकार है, सपा का धोख, सपा का पीडीए धोखा है, यूपी में सपा के गुंडाराज की वापसी असंभव है, भाजपा 2027 विधानसभा चुनाव में 2017 को दोहराएगी। तो तेवर सभी नेताओं के नरम पड़ चुके हैं। ये वही नेता हैं जो योगी आदित्यनाथ के खिलाफ खुलकर बम्बार्डिंग कर रहे थे, योगी आदित्यनाथ के खिलाफ खुलकर बैटिंग कर रहे थे और इनका ध्येय यही था कि हार का जो हार की जो जिम्मेदारी है वो योगी आदित्यनाथ ले लें, हार का ठीकरा योगी आदित्यनाथ के सिर पर फोड़ दिया जाए और योगी आदित्यनाथ को उनके पद से हटा दिया जाए। और उस, उस कुर्सी पर हो सकता है शायद ऐसा दिमाग में रहा हो कि Keshav Prasad Maurya को विराजमान उस कुर्सी पर किया जाए, लेकिन सारे मंसूबे, सारी सोच, सारे इरादे जो थे Keshav Prasad Maurya के वो धरे के धरे रह गए, क्योंकि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मामले में खुद कमान संभाल ली है। अमित शाह के हो सकता है कि हाथ बांध दिए हैं, क्योंकि अमित शाह और योगी आदित्यनाथ के बीच जो तलवारें खींची हैं उनसे कोई अनभिज्ञ नहीं है, कोई नहीं है जो इस बात को नहीं जानता कि योगी आदित्यनाथ और अमित शाह के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। शायद यही कारण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद इस मामले में बीच बचाव करने के लिए आए हैं और जब से प्रधानमंत्री मोदी ने कमान संभाली है तब से सुर भी बदलने लगे हैं, नरम पड़ने लगे हैं, बयानबाजी भी बंद हो गई है, जो जिसका काम था उस पर अब लौटने लगा है। तो देखना होगा कि उपचुनाव के बाद क्या वाकई में ब्रजेश पाठक और Keshav Prasad Maurya के साथ राजभर और संजय निषाद पर गाज गिरने वाली है। क्या चारों नेताओं को या फिर दोनों डिप्टी सीएम को बर्खास्त कर दिया जाएगा? और जिस तरीके से इनके लिए संगठन बड़ा है तो हो सकता है दोनों को संगठन में जगह दे दी जाए। वैसे इस पूरी खबर पर क्या कुछ है आपकी राय, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।